मैं Ravinder Kumar, lecturer political science, school शिक्षा विभाग, हरियाणा सरकार। विश्व की प्रमुख सभ्यताओं के अध्ययन के क्रम में आज हम माया सभ्यता का अध्ययन करेंगे। माया सभ्यता जानी जाती है अपने माया कैलेंडर के कारण। 2012 में ये भविष्यवाणी की गई कि 21 दिसंबर 2012 को दुनिया खत्म हो जाएगी। काफी हो हल्ला मचा। तो इस भविष्यवाणी के पीछे जो सबसे बड़ा कारण था वो था माया कैलेंडर, क्योंकि माया कैलेंडर में 2012 के बाद तारीख नहीं दी गई। तो ये माया कैलेंडर क्या है और 2012 का ये क्या रहस्य था, इसका विस्तार से वर्णन हम इसी अध्याय में करेंगे। इसके अलावा माया सभ्यता की प्रशासनिक व्यवस्था कैसी थी, लोगों का सामाजिक और धार्मिक जीवन कैसा था, लोग किन किन देवी देवताओं की पूजा करते थे, लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था, या फिर माया सभ्यता का पतन कैसे हुआ, इन बातों का भी विस्तार से वर्णन इस अध्याय में किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं माया सभ्यता।
कक्षा दस की इतिहास की पाठ्य पुस्तक है इतिहास भारत एवं विश्व। इसी पाठ्य पुस्तक का अध्याय दो, प्राचीन विश्व की प्रमुख सभ्यताएँ। तो प्राचीन विश्व की प्रमुख सभ्यताओं के अंतर्गत आज हम माया सभ्यता का अध्ययन करेंगे। विश्व मानचित्र पर यदि हम देखें तो हमारे सामने कई प्रकार की सभ्यताएँ दिखाई देती हैं। भारत में प्राचीन समय में सरस्वती सिंधु घाटी की सभ्यता विकसित हुई, इसी प्रकार चीन की सभ्यता, इराक में मेसोपोटामिया की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, इन सभी सभ्यताओं का अध्ययन हम कर चुके हैं। तो जिन लोगों ने हमारे वीडियो नहीं देखे हैं वो इनको देख लें। आज हम माया सभ्यता का अध्ययन करेंगे। माया सभ्यता उत्तरी अमेरिका के दक्षिण में विकसित हुई। अब ये क्या जगह है जहाँ पर ये विकसित हुई, तो सबसे पहले मानचित्र पर इसको देखना जरूरी है।
उत्तरी अमेरिका के दक्षिण में 500 ईसा पूर्व से 1000 ईस्वी के बीच, यानी कि 500 ईसा पूर्व का मतलब है कि आज से 2500 साल पहले 500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा ईस्वी के बीच एक और सभ्यता फली फूली, जिसे हम माया सभ्यता के नाम से जानते हैं। यह सभ्यता आज के ग्वाटेमाला, बेलीजे, दक्षिण पूर्व मैक्सिको, होंडुरास और अल सल्वाडोर तक फैली हुई थी। तो ये अलग अलग देश हैं। ये ग्वाटेमाला का भी इन पे बच्चों का ध्यान कम ही जाता है कि ये कहाँ पर है, तो सबसे पहले देश जानना जरूरी है। विश्व के मानचित्र को <clears throat> अगर हम देखें तो ये सारा का सारा उत्तरी अमेरिका है और ये दक्षिण अमेरिका है। तो उत्तरी अमेरिका के दक्षिण में ये वो जगह है मैक्सिको। मैक्सिको के पास जो छोटे-छोटे से ये देश हैं, यहाँ पर ये सभ्यता विकसित हुई जिसको माया सभ्यता कहते हैं। तो मैक्सिको को अगर हम देखें ध्यान से, ये मैक्सिको है और मैक्सिको के पास ही ये मैक्सिको सिटी इसकी राजधानी है। मैक्सिको के पास ही ये छोटे-छोटे से देश है, ये ग्वाटेमाला है, ये बेलीजे है एक देश, ये होंडुरस है और ये एल सल्वाडोर है। वास्तव में इतने बड़े इलाके में ये सभ्यता विकसित हुई जिसको हम माया सभ्यता या जिसको हम माया सभ्यता के नाम से जानते हैं। तो क्या थी ये माया सभ्यता, इनका वास्तविक इनका जीवन कैसा था? ये चार पांच देश हैं छोटे-छोटे से जिनमें समुद्र में है, तो बड़ा कम ध्यान इन पर जाता है। दोबारा फिर एक नक्शे में दिखाया गया है जहां पर यह सभ्यता फैली। ये मैक्सिको है जो आप देख रहे हैं, ये ग्वाटेमाला है सारा का सारा यहां तक, ये बेलीजे है देश है अलग, और ये एल सल्वाडोर है और ये होंडुरास है। तो इतने देशों में यहां मान सकते हैं कि यहां तक ये सभ्यता फैली हुई थी जिसको माया सभ्यता के नाम से जाना जाता है। यह कोई बड़ी सभ्यता नहीं थी, बल्कि छोटे-छोटे गांव और शहरों की एक सांस्कृतिक इकाई थी। तो जिस प्रकार से हम सरस्वती सिंधु सभ्यता देखते हैं कि एक बहुत बड़े क्षेत्र में फैली हुई थी, बहुत सारे शहर उनके मिले हैं, तो उसी हिसाब से अगर इसकी तुलना करें तो ये एक बहुत बड़ी सभ्यता नहीं थी, बल्कि छोटे-छोटे गांव और शहरों में फैली हुई थी। इनमें से ज्यादातर शहर और गांव आपस में जुड़े हुए थे। इस सभ्यता के लोगों की सबसे बड़ी खासियत या सबसे बड़ी जो विशेषता है वो इनकी है भव्य स्थापत्य कला, जो इन्होंने बड़े-बड़े मंदिर बनाए वो देखने को मिलते हैं। लेखन कला, खगोल विज्ञान इनका एक बेहतरीन विज्ञान था, और इनके कैलेंडर। तो इस इन इन चीजों के कारण अपनी भव्य स्थापत्य कला, आर्किटेक्चर्स के कारण, लेखन कला, खगोल विज्ञान और कैलेंडर के कारण ये सभ्यता आज भी जानी जाती है।
250 ईस्वी का समय माया सभ्यता का स्वर्णिम युग या गोल्डन एरा इसको कहते हैं, गोल्डन पीरियड इसको कहते हैं। 250 ईस्वी का समय माया सभ्यता का स्वर्णिम युग माना जाता है। इस समय यहाँ 40 शहर थे, कौन-कौन से, जैसे टिकाल, कोपन, बोनामपाक, पेलेनक्यू आदि। तो ये शहर यहाँ पर बसे हुए थे। 250 ईस्वी का समय इस सभ्यता के लिए स्वर्णिम युग का समय माना जाता है। उस समय लगभग 20 लाख लोग यहाँ पर रहते थे, 20 लाख लोग यहाँ रहते थे। 1950 ईस्वी के लगभग इस सभ्यता का पतन होना शुरू हो गया। 1950 में ये सभ्यता खत्म होती चली गई। इस सभ्यता का पतन कैसे हुआ, इस बारे में कोई ठोस कारण पता नहीं चल पाया है कि क्यों इतनी विकसित सभ्यता का अंत हो गया, इसका कोई ठोस कारण नहीं मिला है। बहुत सारे इस बारे में बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे कारण दिए हैं। कुछ लोग जनसंख्या की अधिकता को माया सभ्यता का कारण बताते हैं। पिछले स्लाइड्स में हमने देखा कि 20 लाख के लगभग लोग हो गए थे, तो इतने सारे लोगों का भरण या पालन पोषण या सभ्यता नहीं कर पाई, जिसके कारण इस सभ्यता का पतन हो गया। कुछ लोग जलवायु परिवर्तन जो मेन कारण मानते हैं, जलवायु परिवर्तन को इस सभ्यता के पतन का कारण मानते हैं। इन लोगों का मानना है कि यहाँ 100 साल तक भयंकर या भयानक सूखा पड़ा, जिसके कारण इस सभ्यता का पतन हो गया। 100 साल तक बरसात नहीं हुई, जिसके कारण लोगों को, को पीने के पानी या फिर फसलें उगाने में परेशानी आई और इस सभ्यता का पतन हो गया। माया सभ्यता वास्तव में जिसके लिए जानी जाती है वो है माया कैलेंडर। तो ये माया कैलेंडर उनका आप देख रहे हैं चक्कर के रूप में है, तो इसमें अलग-अलग ये बने हुए हैं, इनकी अलग-अलग विशेषता है जो हमने आपको बतानी है कि ये क्या विशेषता है। तो माया कैलेंडर हम जानते हैं, माया कैलेंडर वास्तव में तीन कैलेंडर से मिलकर बना था। जो इनका माया कैलेंडर है वो तीन कैलेंडर से मिलकर बना है। उसमें पहला है द हाब कैलेंडर, दूसरा है टेजोकिन कैलेंडर, द टेजोकिन कैलेंडर, और तीसरा है द लॉन्ग काउंट कैलेंडर. तो तीन कैलेंडर से मिलकर जो है वो माया कैलेंडर बने हैं। वास्तव में तीन अलग-अलग कैलेंडर हैं ये, हाब कैलेंडर, टेजोकिन कैलेंडर और द लॉन्ग काउंट कैलेंडर. इन तीनों कैलेंडर की अपनी अलग-अलग विशेषताएं थी तथा इन तीनों में तारीख लिखने का एक अलग तरीका था। तो क्या तरीका था वो, वो इसको अलग-अलग से करना जरूरी है। तो सबसे पहले हम करेंगे द हाब कैलेंडर। उनका हाब कैलेंडर, माया सभ्यता के लोगों का हाब कैलेंडर क्या था। हाब कैलेंडर सूर्य कैलेंडर था, जिसमें एक साल तीन सौ पैंसठ दिन का होता था। तो जिस सूर्य कैलेंडर का मतलब है कि सूर्य, जिस प्रकार धरती सूर्य का चक्कर लगाने में तीन सौ पैंसठ दिन का समय लगाती है, तो उसको हम सूर्य कैलेंडर कहते हैं। आजकल इसको ही मानकर चला जाता है। तो ये माया सभ्यता की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी कि उनका जो कैलेंडर था वो तीन सौ
पैंसठ दिनों का होता था। तो हाब कैलेंडर सूर्य कैलेंडर था जिसमें साल तीन सौ पैंसठ दिन का होता था और यह जो साल था वो 19 महीनों में बटा हुआ था। उनका जो साल था उनका 12 महीने नहीं होते थे बल्कि उनके 19 महीने होते हैं, जिसमें से 18 महीने जो थे वो उसमें से हर महीना 20 दिन का होता था। 18 महीने ऐसे थे जिसमें से हर महीना 20 दिन का होता था। तो इस हिसाब से अगर हम देखें 18 महीने और 20 दिन का होता तो 18 गुना 20 बराबर 360 दिन, तो बच जाते हैं पाँच दिन। तो 19वां जो महीना होता था वो पाँच दिन का होता था, लेकिन इन पाँच दिनों को वे माया सभ्यता के लोग अशुभ मानते थे। तो पहली हमने एक खास हाब कैलेंडर की जो एक खास विशेषता थी वो थी उनका तीन सौ पैंसठ दिन का, 18 महीनों में ये कैलेंडर बटा हुआ था और हर महीना 20 दिन का होता था। तो इस हिसाब से उनके 360 दिन बनते और पाँच दिन जो बचते थे तो 19वां महीना पाँच दिन का होता था और इन पाँच दिनों को वे अशुभ मानते थे। उसके बाद आ गया द टेजोकिन कैलेंडर आ जाता है। तो टेजोकिन कैलेंडर क्या था? माया सभ्यता के लोगों ने धार्मिक त्योहारों, जन्म मरण के अनुष्ठानों को मनाने के लिए अलग से एक और कैलेंडर बनाया हुआ था, उसे टेजोकिन कैलेंडर वो कहते थे। तो एक माया जो उनके धार्मिक त्योहार थे या धार्मिक रीति रिवाज थे, जन्म मरण के अनुष्ठान से अनुष्ठान थे, उनको मनाने के लिए एक अलग से कैलेंडर, हाब कैलेंडर एक अलग प्रकार का था और टेजोकिन कैलेंडर जो था वो अलग प्रकार का था। इस कैलेंडर या यह कैलेंडर 260 दिन का होता था, जबकि जो हाब कैलेंडर था वो तीन सौ पैंसठ दिन का होता था। तो धार्मिक त्योहारों को मनाने के लिए जो कैलेंडर बनाया हुआ था उसको टेजोकिन कैलेंडर कहते थे और यह कैलेंडर 260 दिन का होता था जो 13 दिन के 20 पीरियड में बटा हुआ था, यानी कि 13 दिन के 20 20 पीरियड थे तो 13 गुना 20 बराबर हो जाते हैं 260 दिन, लेकिन ये धार्मिक अनुष्ठानों के लिए था। तीसरा जो मेन कैलेंडर है उनका वो था long count calendar, the long count calendar. अब ये क्या था ये जानना सबसे महत्वपूर्ण है। यह कैलेंडर वास्तव में यह बताता था कि समय कहां से शुरू होकर कहां तक पहुंच गया है। जैसे जब हम यह लिखते हैं 2022 तो इसका अर्थ यह है कि 2022 साल हो गए, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के बाद 2022 साल तक दुनिया चल पड़ी है। तो इसी प्रकार उनका द लॉन्ग काउंट कैलेंडर था वो वास्तव में ये बताता था कि समय कहां तक पहुंच गया है। इसी प्रकार माया सभ्यता के लोगों ने भी समय का एक चक्कर बनाया हुआ था और यह चक्कर इस प्रकार था, कैसे ये इनका चक्कर चलता था, तो उसमें एक दिन को वो किन कहते थे, एक दिन का मतलब है किन, और 20 किन, 20 किन का मतलब हुआ 20 दिन। तो 20 किन को वो एक यूनाइल कहते थे, या यूनाइल कह लीजिए या यूनाइल का यूनाल का कह लीजिए इसको। एक दिन मतलब एक किन और 20 किन यानी कि 20 दिन मतलब एक यूनाल, और 18 यूनाल, जब एक यूनाइल 20 दिन का हुआ तो 18 यूनाल या 18 यूनाइल का मतलब हो गया तीन सौ पैंसठ दिन को वो एक तून कहते थे।
इसके बाद एक तून में हो गए 360 दिन तो 20 तून 20 तून का मतलब एक तून में 360 दिन तो 20 तून में हो गए बहत्तर सौ दिन, बहत्तर सौ दिन को या 20 तून को वो एक कातून कहते थे। तो एक कातून में कितने दिन हुए? बहत्तर सौ दिन हुए। और 20 कातून, जब एक कातून में बहत्तर सौ दिन हुए तो 20 कातून में एक लाख चौवालीस हज़ार दिन हुए तो 20 कातून को वो एक बख्तून कहते थे। किन, फिर किन के बाद यूनाल यूनाल के बाद अठारह यूनाइल का, यूनाल का एक तून होता था और 20 तून का एक कातून होता था और 20 कातून का एक बख्तून होता था। इस तरह से उनका ये द लॉन्ग काउंट कैलेंडर चलता था। माया सभ्यता का कैलेंडर 3114 ईस्वी ईसा पूर्व से शुरू होता है, मतलब वो तब से अपने साल की गणना शुरू करते हैं। 3114 ईसा पूर्व से अपने साल की गणना करना शुरू करते हैं। उनका समय चक्कर जो है 3114 ईसा पूर्व से शुरू होता है। उनका मानना था कि जब तेरह बख्तून का एक चक्कर पूरा होगा, तेरह बख्तून, अगर हम पीछे देखें एक एक बख्तून में एक लाख चौवालीस हजार दिन होते हैं, तो उनका मानना था कि जब तेरह बख्तून का एक चक्कर पूरा होगा तो फिर से एक नया चक्कर शुरू होगा। तेरह बख्तून का उन्होंने एक पूरा माना हुआ था और फिर से घड़ी जो है वो नए तरह से सेट हो जाएगी और एक नया समय शुरू हो जाए। तेरह बख्तून का एक चक्कर पूरा होगा तो फिर से एक नया चक्कर शुरू हो जाएगा। लेकिन कुछ लोगों ने इसे दुनिया के अंत की तारीख मान लिया था, जो 2012 में भविष्यवाणी की गई थी। वास्तव में वो माया कैलेंडर को सही प्रकार से समझने के, समझ में न आने के कारण ऐसा हुआ। तो कुछ लोगों ने इसे दुनिया के अंत की तारीख मान लिया था। अब एक बख्तून अगर हम देखें तो एक बख्तून का बराबर होता है एक लाख चौवालीस हजार दिन, तो तेरह बख्तून का अर्थ हुआ तेरह गुना एक लाख चौवालीस हजार दिन बराबर हुए अठारह लाख बहत्तर हजार दिन। तो तेरह बख्तून में इसका मतलब था कि अठारह लाख बहत्तर हजार दिन थे। अब अठारह लाख बहत्तर हजार दिन को यदि साल में बांटा जाए तो अठारह लाख बहत्तर हजार को भाग करेंगे तीन सौ पैंसठ से, तो साल बनेंगे इक्यावन सौ पच्चीस पॉइंट तीन छह साल। तो यानी कि इक्यावन सौ पच्चीस साल से कुछ थोड़े से ज्यादा साल उनके बनेंगे। तो इतने का उन्होंने इक्यावन सौ पच्चीस साल का उन्होंने एक चक्कर माना हुआ था। वे इक्यावन सौ पच्चीस साल को एक चक्कर मानते थे। इस हिसाब से यह एक चक्कर इक्यावन सौ पच्चीस, क्योंकि उनका जो समय है, जो जहां से उनका समय की शुरुआत मानते हैं वो इकतीस सौ तेरह है, तो इकतीस सौ तेरह अगर हम उसमें से घटा दें, अगर इकतीस सौ तेरह, क्योंकि वो इस यहाँ से ईसा पूर्व इकतीस सौ तेरह ईसा पूर्व से अपने समय की शुरुआत मानते हैं, तो इक्यावन सौ पच्चीस में से यदि इकतीस सौ तेरह घटा दिए जाएं, इकतीस सौ तेरह क्योंकि माया कैलेंडर जो है यहीं से शुरू होता है ईसा पूर्व से, तो बचते हैं 2012। अर्थात यह चक्कर 21 दिसंबर 2012 में पूरा होना था। तो उनका जो चक्कर था, जो जिसको उन्होंने माना है इक्यावन सौ पच्चीस साल का, उसमें से इकतीस सौ तेरह ईसा पूर्व को घटा दें तो बच जाते हैं 2012। तो 2012 में 21 दिसंबर 2012 को ये चक्कर पूरा होना था। कुछ लोगों ने माना कि माया सभ्यता के लोगों ने जो कैलेंडर बनाया है उसमें उन्होंने यह बताया है कि जब उनके कैलेंडर की तारीखें खत्म हो जाएंगी, जबकि ऐसा नहीं था वास्तव में, उसको अलग प्रकार से गलत प्रकार से व्याख्या करने के कारण ऐसा हुआ। तो कुछ लोगों ने सोचा कि माया कैलेंडर में ये बताया गया है कि जब उनके कैलेंडर की तारीखें खत्म हो जाएंगी तो धरती पर प्रलय या कोई भयानक कोई आफत आएगी और एक नए युग की शुरुआत होगी। इसको वो नए युग की शुरुआत मान रही थी। इसी कैलेंडर के आधार पर 21 दिसंबर 2012 को दुनिया के खत्म होने की भविष्यवाणी की गई थी, लेकिन यह भविष्यवाणी गलत साबित हुई। गलत इसलिए साबित हुई क्योंकि इसकी गलत व्याख्या की गई थी। वास्तव में सच्चाई कुछ और थी जो हमने आपको बताई है कि उनका इक्यावन सौ पच्चीस साल के बाद दोबारा फिर घड़ी सेट होनी थी और दोबारा एक नया कैलेंडर शुरू होना था। राजनीतिक व्यवस्था की अगर हम बात करें माया सभ्यता की, तो माया सभ्यता में राज्य के मुखिया को हेलेक यूनिक या फिर असली पुरुष के नाम से जाना जाता था। वहां जो राज्य का मुखिया होता था वो हमेशा पुरुष ही होता था। तो उसमें एक ये खास बात है कि राजा का जो राज्य होता था, राजा होता था, वो हमेशा पुरुष होता था। राजा का पद पैतृक होता था, उसकी मृत्यु के बाद उसका जो बड़ा बेटा होता था वही सिंहासन पर बैठता था। राजा का बहादुर होना जरूरी था, क्योंकि माया सभ्यता के लोगों का मानना था कि एक बहादुर राजा ही साम्राज्य का विस्तार और उनकी सुरक्षा कर सकता है। तो इसलिए उसका राजा एक ऐसे व्यक्ति को वो देखते थे जो बहादुर हो। राजा के सिंहासन पर बैठते समय देवी देवताओं को प्रसन्न करने के लिए पशु पक्षियों और मानव की बलि दी जाती, खून की बलि वहां पर अलग-अलग अंग उनके निकालकर तो वो देवताओं को अर्पित करते थे ताकि राजा दीर्घायु बने और राजा उनकी रक्षा कर सके। तो खून की बलि देने का या फिर अंगों की बलि देने का वहां पर प्रचलन था। राजा भव्य महलों में रहता था जहां उसकी सेवा के लिए बड़ी संख्या में दास दासियां होते थे। राजा के अधीन अन्य शहरों के सरदार होते थे, क्योंकि 40 के लगभग शहर थे, तो अन्य शहरों के सरदार राजा के अधीन होते थे जिन्हें बाताबोब कहते थे। बाताबोब पर अपने शहर के शासन को चलाने की जिम्मेदारी होती थी। शांति व्यवस्था अपने शहर में बनाए रखने की जिम्मेदारी बाताबोब, इसको वो शहरों का जो सरदार होता था वो बाताबोब कहलाता था। धार्मिक व्यवस्था की अगर हम बात करें तो माया सभ्यता के लोग धार्मिक प्रवृत्ति के लोग थे। धार्मिक प्रवृत्ति के कारण उनको जाना, ज्यादा जाना जाता है। धार्मिक त्योहारों तथा जन्म मरण के अनुष्ठानों को मनाने के लिए इन लोगों ने एक कैलेंडर बनाया हुआ था जिसे टैजोकिन कैलेंडर कहते थे। यह कैलेंडर 220 दिन का होता था जो 13 दिन के 20 पीरियड या 20 अंतराल में बटा हुआ था।
इनके एक सौ छियासठ के लगभग देवी देवता थे। इनमें सबसे श्रेष्ठ जो देवता था इट्जामना, उनका सबसे श्रेष्ठ देवता माना जाता है। तो माया सभ्यता के लोगों का सबसे श्रेष्ठ देवता इट्जामना था। वे अपने देवी देवताओं की पूजा चबूतरों पर बने मंदिरों में करते थे। किसी भी काम को करने से पहले देवताओं को प्रसन्न करने के लिए खून की बलि दी जाती थी। माया सभ्यता के लोगों के सीढ़ीनुमा पिरामिड भी काफी प्रसिद्ध है। उनके जो पिरामिड है, उन्होंने भी जैसे मिस्र में पिरामिड देखने को मिलते हैं तो इनके भी पिरामिड देखने को मिलते हैं, काफी प्रसिद्ध थे। लेकिन इनके पिरामिड मिस्र के पिरामिडों से अलग प्रकार के थे। मिस्र के लोग मरने के बाद मृत शरीर या मम्मी को रखने के लिए पिरामिड बनाते थे। तो ये अगर पिरामिड आप देख रहे हैं, इनकी सीढ़ी नुमा है। तो इनकी जो पिरामिड थी वास्तव में वो सीढ़ी नुमा है, सीढ़ियां ऊपर की तरफ जाती थी तो चारों तरफ ये सीढ़ियां बनी हुई थी। लेकिन माया सभ्यता के लोगों का मानना था कि पिरामिड ईश्वर के पास जाने और ईश्वर को धरती पर बुलाने का एक साधन है। तो उनकी पिरामिड जो है वो मिस्र की पिरामिड से अलग प्रकार के हैं, क्योंकि मिस्र के लोग जो थे मम्मी को पिरामिड में रखते थे, लेकिन इन लोगों का मानना था माया सभ्यता के कि जो पिरामिड है वो ईश्वर के पास जाने और ईश्वर को धरती पर बुलाने का एक साधन है। इनका मानना था कि यदि ईश्वर को धरती पर बुलाना है तो इतना ऊंचा पिरामिड बनाना होगा ताकि वह आसानी से आसमान से नीचे उतर कर आ सके। इसका मतलब ये था कि वो मानते थे कि आसमान, भगवान जो है आसमान में रहता है। इसी प्रकार आदमी द्वारा ईश्वर के पास जाने के लिए भी इतने ऊंचे पिरामिड बनाए गए थे कि आदमी को अगर अपनी बात पहुंचानी है ईश्वर तक तो उसे वहां तक ऊंचा उठकर जाना पड़ेगा। तो टिकाल का पिरामिड सबसे प्रसिद्ध है। इस पिरामिड में तीन सौ पैंसठ सीढ़ियां बनी हुई है। तो ये खास बात है यहाँ पर, अगर आप ये देखें तो एक, एक साइड में नब्बे सीढ़ियां होती थी, तो दूसरी साइड में भी नब्बे होती थी, और इस साइड की बात करें तो इधर भी नब्बे होती थी, और इसके पीछे जो है वो भी नब्बे। तो नब्बे नब्बे अगर हम करें तो तीन सौ साठ सीढ़ियां ये बन गई। और तीन सौ साठ सीढ़ियों के बाद ये जो चबूतरा बना होता था इस पर जो थी वो पांच सीढ़ियां थी। तो कुल मिलाकर तीन सौ पैंसठ सीढ़ियां होती थी, और उनका साल भी अगर हम देखें तो तीन सौ पैंसठ दिन का होता था। तो उनके पिरामिड और मिस्र के पिरामिड में अलग प्रकार का एक अलग अंतर देखने को मिलता है। तो सीढ़ियां बनाई हुई थी उन्होंने भगवान तक पहुंचने के लिए। आर्थिक व्यवस्था की अगर हम बात करें तो माया सभ्यता के लोग कृषि और पशुपालन का काम करते थे। यहाँ गेहूं, जौ, गन्ना, चना, नारियल आदि की फसलें उगाई जाती थी। पशुपालन में गायें और बकरी पाले जाते थे। इसके अलावा लोग नाव, सूती वस्त्र, तांबे की घंटियां, तलवार व आभूषण बनाने का काम भी करते थे। लोग अपने बाताबो, बाताबो शहर का मुखिया होता था। लोग अपने बाताबो, हेलेक यूनिक तथा धनी लोगों के लिए नकाशीदार लकड़ी का प्रयोग करके घर भी बनाते थे। लेकिन आम लोगों के घर कच्चे होते थे, जिनको वो ना कहते थे।
जो उनके अमीर लोग थे, राजा था या फिर उनका जो शहर का जो मुखिया होता था जिसको बाताबोब कहते थे, उसके लिए लकड़ी के घर बनाते थे। लेकिन आम लोगों के घर कच्चे होते थे जिनको वो ना कहते थे। तो माया सभ्यता का जो अध्ययन किया हमने, तो उसके बारे में हमने क्या जाना, मुख्य मुख्य से बिंदु हम देख लेते हैं क्या हमने सीखा है अब तक। माया सभ्यता आज के ग्वाटेमाला, बलीजे, दक्षिण पूर्व मैक्सिको, हांडुरास और अल सल्वाडोर तक फैली हुई थी। माया सभ्यता माया कैलेंडर के कारण जानी जाती है। माया कैलेंडर वास्तव में तीन कैलेंडर से मिलकर बना था, द हाब, टोजुकिन और द लॉन्ग काउंट कैलेंडर। माया सभ्यता में राज्य के मुखिया को या राजा को हेले, हेलेक यूनिक के नाम से जाना जाता था। माया सभ्यता के लोगों के सीढ़ीनुमा पिरामिड भी काफी प्रसिद्ध थे। माया सभ्यता के लोगों का मानना था कि पिरामिड ईश्वर के पास जाने और ईश्वर को धरती पर बुलाने का एक साधन है। माया सभ्यता का श्रेष्ठ देवता इटजामना माने जाते हैं और माया सभ्यता के लोग कृषि और पशुपालन का काम करते थे। धन्यवाद, नमस्कार।